नमस्कार दोस्तों कहता है ना कि अक्सर जो टेलेंट होता है वो आपको सड़कों पर ही नजर आएगा इंडिया में तो वैसा वैसा ही होता है तो आज हम पहुंच चुके हैं जेपुर के अंदर लाल कोटी और यह यहां पर जो कपड़े बेज रहे हैं यह है मुकेश जी तो इनका टेलेंट आप भी जानकर दंग रहेंगे कि ऐसा टेलेंट भी है है यह पर यह जो इनकी दुकान लगा रकी है यह पार टाइम की पने बहुर आजा से बताएंगे कि शूरत यह में परते ओर इनका टेलेंट है वह बताने वाले हैं कि यह अपने हातों से इसकरच बनाते हैं वह भी आपको यह से लगगा जाँ फूरा का जो चित्र है वह जीवित कि साड़ी से चित्र बना देते हैं और जो मतलब लकडी पर चित्र बना देते हैं जले गाम में इनके आपको पोटर जीrikाता हूँ। जो चित्र बनाते हैं। दोस्तों ये जो चित्र रहे गर रहे हैं। ये साड़ी से बनाई गई पेंटिंग है। ठीक है साड़ी से इन्होंने बनाई है और यह देखो यह पूरी की पूरी यह किस पर बनेगे यह लकडी chutnal लकडी को फुरेदकर इनने पैंटिंग बनाई है यह दky निर्मल चोदरी की है पुरा यह हातों से यह किसे बनाया है यह यह झाल देखो खूबवा तत्श मिन नहीं है यह किसे बनाई है यह ग्रे फाइट पेंशों से बना है यह 05 सारी की सारी यह दो को इस प्रकार की प्रकार की यह बना रहे हैं मैं बच्पन से बना रहा हूं बच्पन से करते हुएं यह बनाते हैं इस ने इसके तरफ शूंप बनाता है और बहुता की तरफ से लेप लगाएं पर पेंटिंग बनाया जाती है गाई जाता है और जो लकडी बनता है तो देखा आपने किस परकार सड़कों पर भी टेलेंट गूमता तो बिलकुल टेलेंट की कदर हो तो पीलकुल एक नया मुकाम बिल सकता है यह स्कूल से आने के बाद यहां पर ड्यूटी करते हैं मुझे लगा तो बिल्कुल मैंने भी वीडियो बढ़ाना उच्छे समझा यह पुरा का पुरा जैपूर का लाल कोठी का मार्केट है चलेगा दन्यवाद दोस्तो